दोस्तों, इस वीडियो में आज मैं बात करने वाला हूं कि 2023 में क्या आपको अपने फोन में custom rom डालना चाहिए या नहीं डालना चाहिए। सवाल ये उठता है। और देखो भाई, डालना चाहिए नहीं डालना चाहिए तो आपकी चॉइस है ना। डालते वक्त क्या ध्यान में रखना चाहिए वो भी बता दूंगा मैं आपको। पहले मैं बात कर लेता हूँ डालनी चाहिए कि नहीं डालना चाहिए। देखो आजकल ना फोनों में कोई ऐसा रूट वूट करने का कोई लफड़ा रह नहीं गया। लफड़ा एक रह गया है कि जो ये पहले से रोम डल के आते हैं ना, जो इनका मी यू आई है या कलर ओ एस है, पता नहीं जो भी चीजें आ रही हैं, इसमें फालतू ये चाइनीज है, एड्स बहुत ज्यादा होते हैं, क्लीन इंटरफेस नहीं मिलता, और हो सकता है आप कोई एक्स्ट्रा फंक्शनैलिटी ऐड करना चाहते हो, ठीक है, क्लीन इंटरफेस चाहते हो। ये एक वजह हो सकती है custom rom डालने का। या तो आप एक टेक के वो हो, एक वो इंटरेस्टेड आदमी हो, एकदम मिस्त्री आदमी हो दोस्तों देसी भाषा में कहें तो, अगर आप डालना चाहते हो तो डाल सकते हो। अच्छी चीज है, आपको एक अलग क्लीन एंड्रॉयड मिलता है, प्रॉब्लम कम आती है अगर अच्छा वाला डालोगे तो। क्या क्या चीजों को ध्यान में रखना चाहिए एक custom rom डालते वक्त 2023 में? सबसे पहले मिस्टेक ये लोग करते हैं कि उनके फोन के लिए अगर कोई custom rom अवेलेबल ही नहीं होता तो वो गिव अप कर देते हैं। देखो यार, custom rom एक ऐसी चीज है कि अलग-अलग मॉडल के लिए अलग-अलग बनाया जाता है। इस दुनिया में हर रोज हर दूसरे तीसरे दिन नए फोन मॉडल आते हैं। उन सब के लिए custom rom बनाना एक बहुत बड़ा टास्क है और डेवलपर्स इतने हैं नहीं, तो थोड़ा टाइम लग सकता है। ऐसे बहुत सारे मॉडल हैं जिसके लिए custom rom नहीं भी आए हैं। आपके लिए गुड न्यूज है, GSI जो रोम्स होते हैं वो जनरल पर्पस के लिए होते हैं, यानी कि वो ऐसे रोम होते हैं जो हर लगभग normal most of the Android smartphones में वो सपोर्ट करते हैं। तो आप ऐसे रोम डाल सकते हैं। ये ज्यादातर क्लीन इंटरफेस के साथ आते हैं, क्लीन यूआई के साथ आते हैं, स्टॉक एंड्रॉइड के साथ आते हैं, तो ये बहुत ही अच्छे हो सकते हैं उन लोगों के लिए जिनके पर्टिकुलर किसी मॉडल के लिए custom rom डेवलप नहीं किया गया है। वैसे तो ऐसा कम होता है बहुत, जितने भी बड़े-बड़े पॉपुलर फोन्स आते हैं उन सबके लिए custom rom मिल ही जाता है, लेकिन नहीं मिलता है तो आप उनमें GSI ROMs डाल सकते हो जो कि ज्यादातर स्मार्टफोन्स में सपोर्ट करता है। अगली चीज है कि भाई बहुत लोग ये सोचते हैं कि custom rom डालने के लिए आपको अपने फोन को रूट करना जरूरी है। देखो ये चीज ना आज से कई साल पहले बहुत सही भी थी। पहले रूट करना पड़ता था, सुपर यूजर बनना पड़ता था, रूट करने के बाद ही आप डाल सकते हो। आज के वक्त में मैं बताऊं, रूट करने के फायदे कम और नुकसान ज्यादा है, क्योंकि रूट करने के बाद आप अपने सिस्टम का एक्सेस शायद मैलवेयर्स को भी दे दो और वो आपके रूट में घुस गए तो आपके फोन को कोई नहीं बचा सकता। रूट का हिस्सा एक ऐसा सिक्योर हिस्सा होता है जिसे कंपनियां लॉक करके भेजती हैं, क्योंकि अगर इसमें इंटरफेरेंस क्रिएट हो तो पूरा सिस्टम अनस्टेबल हो सकता है। पहले जो लोग रूट करते थे वो इसलिए करते थे सिस्टम एप्लीकेशंस को हटाने के लिए, एक्स्ट्रा फंक्शनैलिटी ऐड करने के लिए और बेसिकली फोन को फास्ट करने के लिए। आज के दौर में पहले से ही फोन बहुत ट्वीक होकर आते हैं और फास्ट आते हैं। हैंगिंग वगैरह की प्रॉब्लम तो आजकल खत्म ही हो गई है स्मार्टफोन में, अगर डिसेंट आप मिड रेंजर या बजट फोन भी ले रहे हो तो।
और custom ROM डालने के लिए आजकल आपको रूट करने की जरूरत नहीं है, आप वैसे ही फ्लैश कर सकते हो। तो यहां पर पॉइंट नहीं बनता रूट करने का। फिर भी आप करना चाहो तो आप कर सकते हो भाई, आपका डिवाइस है, उसके साथ जो भी रिस्क इन्वॉल्व होती है तो आपको पता ही होगा अगर आप रूट कर रहे हो तो। तो ये मिसकंसेप्शन है कि नया रोम डालने के लिए रूट करना जरूरी है, आज के दौर में ऐसा नहीं है। अगली चीज कि आप Kernels को जब फ्लैश करते हो, Kernels लोग नहीं जानते कर्नल क्या होता है। देखो, आपके फोन के सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर के बीच में एक ब्रिज होता है। ये बहुत ही सेंसिटिव एरिया होता है, बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड होता है और ज्यादातर ये रिकमेंड नहीं किया जाता कि आप Kernels वगैरह के साथ छेड़खानी करो। अगर आप इसको फ्लैश कर रहे हो तो ध्यान रखो कि अगर इसमें कुछ गड़बड़ हुई मेरे दोस्त तो आपका फोन ब्रेक हो जाएगा, वो यूजेबल नहीं रहेगा, वो सिर्फ एक पेपर वेट बनकर रह जाएगा। हालांकि उसमें भी मिस्त्री लोग हैं जो उसे ठीक कर सकते हैं, बट मैं रिकमेंड नहीं करता Kernels के साथ छेड़खानी करना। तो अगर आप कुछ ऐसा प्रोसेस कर रहे हो जिसमें Kernels को फ्लैश करना है या उसके साथ छेड़खानी करनी है तो अत्यधिक सावधान हो जाओ, क्योंकि ये सबसे कॉम्प्लिकेटेड और सेंसिटिव पार्ट होता है। अगली चीज है कि इंस्ट्रक्शन को Properly फॉलो ना करना बूट लोडर को अनलॉक करने के लिए। देखो, जब भी कोई फोन रूट करने का होता है ना तो उसमें आपको प्रॉपर फॉर्म्स में इंस्ट्रक्शंस मिलते हैं। ये एक गाइड होती है जो वन टू थ्री फोर करके पूरा स्टेप बाय स्टेप इंस्ट्रक्शंस होते हैं। कुछ लोग क्या करते हैं, फर्स्ट वाला फॉलो करते हैं, सीधा तीसरे वाला फॉलो करते हैं। वो इतने ओवर स्मार्ट होते हैं कि बीच वाले को स्किप ही कर देते हैं, वो बूट लोडर अनलॉक ही नहीं करते। बूट लोडर बेसिकली एक जो कंपनियां फोन लॉन्च करती है ना तो वो लॉक करके भेजती है उसको, ताकि उसमें कोई और रोम वगैरह डाल के कोई छेड़खानी ना हो सके। इसे अनलॉक करना होता है, बहुत सारे लोग करते नहीं है, इंस्ट्रक्शन फॉलो करते नहीं है और उल्टी सीधी चीजें उसमें फ्लैश कर देते हैं। बाद में उनका फोन काम नहीं करता या हैंग हो जाता है, तो वो ब्लेम करते हैं रोम बनाने वाले लोगों पे, जबकि उसने खुद ने सही से इंस्ट्रक्शन फॉलो नहीं किए। इंस्ट्रक्शन को आप step by step by step he follow कीजिए अगर आप एक्सपर्ट नहीं हो तो, और दो गाइड को मिक्स मत कीजिए। ऐसा मत कीजिए आप अपने फोन को अगर कुछ अलग रोम डाल रहे हो तो दो स्टेप आपने किसी और वाली गाइड के किए, दो वाले थ्री फोर किसी और के और लास्ट वाले किसी और गाइड के, तो ये तो हलवा बन गया ना। आपका फोन तो फोन है, हलवा थोड़ी है। तो इसीलिए प्रॉपर इंस्ट्रक्शंस फॉलो करने हैं अगर आप अपने custom ROM को डालना चाहते हैं और अपने फोन को स्टेबल बनाना चाहते हैं तो। अगली मिस्टेक जो लोग करते हैं और एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम भी है, देखो जब भी कोई नया एंड्रॉयड आता है ना तो वो पहले बीटा प्रीव्यू वर्जन आता है, बीटा वर्जन आता है। ये वो वर्जन होता है जो स्टेबल नहीं होता, जो अभी जस्ट लॉन्च हुआ है। लोग इसे इस्तेमाल करके इसमें कमियां बताते हैं, उसको फिक्स किया जाता है और तब एक स्टेबल वर्जन निकलता है एंड्रॉयड का, जिसमें कोई कमी नहीं होती। कोई भी नया सॉफ्टवेयर निकलता है ना तो वो पहले बीटा स्टेज में निकलता है, जिसको लोगों को दिया जाता है टेस्ट करने के लिए, और जो कमियां होती है लोग बताते हैं उसको फिक्स कर दिया जाता है। ज्यादातर जो custom ROM बने हुए होते हैं वो इन्हीं बेटा ओएस पर बने होते हैं, जो कि इनिशियल स्टेज पर होते हैं। तो इसमें वो कमियां पाई जाती हैं जो एक इनिशियल रिलीज में पाई जाती हैं।
अब वहां तो फिक्स हो जाएंगी, लेकिन ये custom rom है, इसमें फिक्स करने वाले ज्यादा लोग हैं नहीं, प्रॉपर टीम वगैरह कुछ है नहीं, तो इसमें ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है, आपका सिस्टम अनस्टेबल होता है। और लोग गलती ये करते हैं कि इस तरह के custom rom को अपने प्राइमरी डिवाइस में डाल देते हैं, डेली ड्राइवर, जो ऐसा फोन जो आप डेली इस्तेमाल करते हो, तो आपका फोन स्टेबल नहीं रहता। अगर आपके पास कोई स्पेयर फोन है तो मैं वही रिकमेंड करूंगा कि अपने स्पेयर फोन में ही ऐसे एंड्रॉयड के custom rom बीटा वाले या जो भी है उसको इंस्टॉल करके एक्सपेरिमेंट करें। अगर आपके पास एक ही फोन है और उसमें आप एक्सपेरिमेंट कर रहे हो और कुछ गलत हो गया तो आप ज़्यादा समझदार हैं, आपको पता होगा आपका फ़ोन जा भी सकता है। यही होगा कि अगर आप custom rom डालते हो तो आपके फ़ोन की Warranty चली जाती है। फ़ोन मैन्युफैक्चरर्स आपको अलाउ नहीं करते कि आप कोई और custom rom उसमें डालो। ये कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है, इसमें रिस्क इन्वॉल्व होता है और आप इसकी फंक्शनैलिटीज को, फ़ोन को खराब भी कर सकते हो। इसलिए कंपनियां नहीं चाहती कि आप अपने फ़ोन में custom rom डालो, इसलिए तो बूट लोडर होता है, इसलिए तो दस तरह के रेस्ट्रिक्शंस होते हैं। बहुत साल हो चुके हैं, दसियों साल हो चुके हैं, लोग custom rom डालते हुए आ रहे हैं। अगर ये smartphone कंपनियां ये चाहती कि आप custom rom डालो तो ये एक्स्ट्रा फीचर ही ऐड करके भेजती जिसमें आप अपना मन पसंदीदा ओएस सेलेक्ट कर सको। सोचो, जब आप अपना कंप्यूटर खरीदते हो तो आपके पास आज़ादी होती है, आप कोई भी विंडोज डाल सकते हो। स्मार्टफोन्स में ऐसी आज़ादी नहीं मिलती, इसमें आपको जो एंड्रॉयड डल के आया है, जैसा डल के आया है, जो यूआई डल के आया है, वही इस्तेमाल करना पड़ता है। Custom rom डालने के लिए बहुत झंझट है क्योंकि कंपनियां चाहती नहीं है, लेकिन कंप्यूटर कंपनियां चाहती हैं कि आप कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम इस्तेमाल कर सको। इसीलिए कंप्यूटर में ऑपरेटिंग सिस्टम डालना फेयरली इजी है in comparison to your mobile phone. So इसीलिए अगर कोई custom rom अपने फोन में डाल रहे हो तो उसकी Warranty समझो गई, आपको उसकी Warranty नहीं मिलेगी, इस बात को ध्यान में रखना। अगली गलती जो लोग करते हैं custom rom डालते वक्त कि अपने फोन के डेटा को बैकअप नहीं करते। आप अपने फोन के सिस्टम के साथ खिलवाड़ कर रहे हो तो डेटा तो जाना तय है अगर वाइप कर दोगे, क्योंकि देखो बहुत बार ऐसा होता है कि वाइप करने के ऑप्शंस होते हैं, सारा डेटा वाइप करना होता है तो वो सब डेटा चला जाएगा। इंपॉर्टेंट फोटोज, वीडियोज, चैट्स, ये सारे पहले बैकअप कर लो अपने फोन से। कार्ड है तो उसको क्लियर करके कहीं और पेस्ट करके रख लो, बैकअप बना के रख लो, तब ऐसी चीज करो। Custom rom, Rooting या कोई भी ऐसा कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस फोन के साथ कर रहे हो, उसका बैकअप रखना एक बहुत अच्छा आइडिया होता है। तो यहां पर मैंने कुछ आपको टिप्स दे दी जो आपको फॉलो करनी चाहिए अगर आप अपने फोन में custom rom डाल रहे हो। Custom ROM डालना एक बहुत ही एक्साइटिंग चीज हो सकती है। आप अपने फोन को उस मुकाम तक ले जा सकते हो जिसके लिए वो बना भी नहीं है। मैंने तो ऐसे रोम्स भी देखे हैं और ऐसे मॉडिफिकेशंस देखे हैं एंड्रॉइड फोन में जो फुल फ्लेज्ड विंडोज कंप्यूटर लग रहे हैं। लोग विंडोज कंप्यूटर की तरह अपने फोन को इस्तेमाल कर रहे हैं, हालांकि कोई पॉइंट नहीं बनता उसका क्योंकि आजकल सारी एप्लीकेशन एंड्रॉइड में मिलती ही है। बट फिर भी मैंने देखा है लोगों ने अपने फोन को हेलीकॉप्टर बना रखा है, और क्या क्या कर रहे हैं उससे। पॉसिबिलिटीज एंडलेस हैं, लेकिन रिस्क भी इन्वॉल्व है और कुछ पॉइंट है जो आपको ध्यान में रखने चाहिए। इसी के साथ मैं इस वीडियो को खत्म करता हूं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो उसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और एथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज के तीन एथिकल हैकिंग कोर्सेज हैं, आसान भाषा में आपको एथिकल हैकिंग सिखा देंगे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.